Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। बहुत बड़ी खुशखबरी आपको सुनाने वाले हैं। तो भैया आपका dv/PST डेट जो है डिक्लेयर कर दी गई है। आपका dv/PST कहाँ होगा, किस जगह होगा, मेल फीमेल सब कुछ एकदम पूरा सब कुछ शेड्यूल जारी कर दिया गया, ठीक है। ऑफिशियली आपको दिखाने वाले हैं। तो भैया लाइक कर देना वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। अब आपका रिजल्ट बहुत जल्द आ जाएगा, हो सके आज भी आ सकता है रात तक या कल भी आ सकता है। लेकिन dv/PST की डेट जो है, जो इंटरनल नोटिस होता है ऑफिशियली जो रिलीज होने वाला है वो पहले ही रिलीज हो चुका है, मतलब वायरल हो चुका है। तो भैया यहाँ पे देख लीजिए आपका कब dv/PST होने वाला है, सब कुछ देख लीजिए। बहुत बड़ी खुशखबरी आप सबके लिए आ गई है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, फटाफट पढ़ते हैं नोटिस को। यहाँ पे देखिए ये ऑफिशियल है, हंड्रेड परसेंट ऑफिशियल है, ठीक है, ऑफिशियल है। अब ये बहुत जल्द आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। कहाँ पे? ऑफिशियल साइट पे, वेबसाइट पे। रिजल्ट जैसे आएगा उसके पहले आ जाएगा सारी चीज़ें। तो यहाँ पे देखिए आपको, यहाँ पे देखो dv/PST के लिए अच्छे से स्क्रीन पे दिख रहा होगा। और यहाँ पे देखिए साफ साफ परीक्षा का नाम उप निरीक्षक नागरिक पुलिस पुरुष व महिला एवं समकक्ष पदों पर सीधी भर्ती 2020-21, ठीक है। यहाँ पे देखिए परीक्षा की अवधि, परीक्षा अवधि मतलब dv/PST कब होना है, 25 तारीख से आपका स्टार्ट है, 7 मई तक आपका चलेगा। 25 अप्रैल से स्टार्ट है, 7 मई तक आपका dv/PST होगा, ठीक है। नापजोख और प्लस डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कब से होगा? 25 अप्रैल से। और आगे देखिए, यहाँ पे देखिए खींचा गया फोटो, ये वायरल हुई है भैया, ये 100% सही है। तो यहाँ पे देखिए उसके बाद स्क्रीन पे अच्छे से देख लेना, क्वालिटी बढ़ा के। सभी 8 जोन मुख्यालय के जनपदों में dv/PST मतलब आपका डीबी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और आपका नाप तौल होगा, ठीक है। यहाँ देखो dv/PST की कार्रवाई संपन्न कराए जाने हेतु कार्य योजना के समकक्ष सारणी जारी की गई है। तो यहाँ से अच्छे से बताते हैं परीक्षा केंद्र, यहाँ देखो क्या क्या सारी चीज़ें होने वाली है, कहाँ कहाँ पे बनाया गया जोन। नंबर 1 देख लीजिए आगरा, मेरठ, बरेली, कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज, बनारस, गोरखपुर, इतने सारे जिलों में आपकी dv/PST होनी है। टोटल 8 जिला है, ठीक है। और यहाँ देखो dv/PST की लोकेशन कैसे, तिथि सबको दिया गया है। 25 तारीख को केवल 25 अप्रैल को किसका होगा? स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और हाँ इन्हीं का होगा, भूतपूर्व सैनिक, ठीक है। 25 अप्रैल के इनका स्पेशल होगा। और उसके बाद यहाँ पे देखो आगे बढ़ते हैं, 20 अप्रैल से लेकर 27 अप्रैल तक केवल फीमेल जाएंगी dv/PST कराने। क्या 26 अप्रैल से लेकर 26-27 अप्रैल तक फीमेल का dv/PST चलेगा। उसके बाद आगे देखिए क्या क्या होगा, 28 अप्रैल से लेकर 29 अप्रैल तक अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति का यानी S C S T, S C S T candidate का 28 तारीख और 29 अप्रैल तक चलेगा, 2 दिन। और बाकी 30 अप्रैल को अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी, बाकी 3 5 से 6 तक यानी 3 मई से 6 मई तक मतलब जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का dv/PST होना है। तो भैया सबका अलग अलग होगा। और दिनांक 7/5/2022 को रिजर्व डेट रखा गया है। अनुपस्थित या प्रत्यावेदन देने वाले अभ्यर्थियों को एक और मौका दिया जाएगा। क्लियर। तो 7 तारीख को जो कैंडिडेट छूट जाएंगे उनको एक और मौका दिया जाएगा, बाकी सबका अलग अलग dv/PST होगा। यहाँ पे देखो 25 तारीख से स्टार्ट है, सबका अलग कर दिया गया है। एस सी एस टी का अलग होगा, ओ बी सी का अलग होगा dv/PST डेट और जनरल का अलग होगा। जनरल ई डब्ल्यू एस सात, ओ बी सी अलग, एस सी एस टी एक में रहेंगे और महिलाएं अलग रहेंगी और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और भूतपूर्व सैनिक एक रहेंगे। तो भैया यहाँ से 25 तारीख से स्टार्ट है, 7 तारीख तक, 7 मई तक पूरा सब कुछ समाप्त हो जाएगा। उसके बाद तत्काल दौड़ आपकी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। 9 बजे से 3 बजे तक, उसके बाद 3 बजे से 6 बजे तक, दो टाइम आपका dv/PST सारी चीज़ें होनी है। इतनी जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, ये ऑफिशियल है, ठीक। आगे देखिए नोट, दिनांक 1/5/2022 रविवार को अवकाश रहेगा, यानी 5 तारीख को छुट्टी रहेगी। क्लियर। तो भैया अच्छे से खुश हो जाओ और डॉक्यूमेंट्स अच्छे से एकदम रेडी कर लेना, ठीक है। 25 तारीख से आपका dv/PST होना है और 7 तारीख तक आपका dv/PST चलेगा। अच्छे से दिख रहा होगा, स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। रिजल्ट अतिशीघ्र जारी होने वाला है, जैसे आएगा तुरंत वीडियो रखे हूँ, तुरंत तत्काल। आज भी जारी हो सकता है रिजल्ट, रात तक आ सकता है, याद रखना। रिजल्ट आज भी जारी हो सकता है, कल तो आ ही जाएगा, कल तो आ ही जाएगा, आज हो सके जारी हो जाएगा। बैक टू बैक सर्च करते रहेंगे और जैसे रिजल्ट आता है आपको बताते कट ऑफ कितनी गई है। तो भाई ये डेट यहाँ पे देख लीजिए, ये सारी चीज़ें ऑफिशियल हैं। 25 तारीख से स्टार्ट है आपका dv/PST होना है। डॉक्यूमेंट्स अच्छे से रख लीजिए, ये वायरल हुआ है नोटिस, ये सच है, एकदम 100% सच है, ठीक है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू, धन्यवाद।